नमस्कार। इस साल के बजट ने इक्कीसवीं सदी के भारत के विकास की gati shakti निर्धारित कर दी है। इंफ्रास्ट्रक्चर पर आधारित विकास की यह दिशा हमारी अर्थव्यवस्था के सामर्थ्य में असाधारण वृद्धि करेगी। इससे देश में रोजगार की भी अनेक संभावनाएं बनेगी। फ्रेंड्स, आमतौर पर हमारे यहाँ पुराना जो अनुभव रहा है और ज़्यादातर एक परंपरा बन गई है कि जब जैसी ज़रूरत हो वैसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण कर लिया जाए, यानी टुकड़ों में आवश्यकता के अनुसार होता रहता था और उसमें भी केंद्र, राज्य, स्थानीय निकाय और प्राइवेट सेक्टर में तालमेल की कमी होने का देश ने बहुत नुकसान उठाया। जैसे रेल का काम हो या रोड का काम हो, इन दोनों के बीच में सामंजस्य का अभाव और टकराव हम कई जगह पे देखते हैं। हमारे यहाँ भी होता रहा है कि कहीं एक रोड बनी तो दूसरे दिन पानी की पाइप बिछाने के लिए उसे खोद दिया गया, रोड दोबारा बनी तो सीवर लाइन बिछाने वाले ने आकर के उसको खोद दिया। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि विभिन्न विभागों के पास स्पष्ट जानकारी नहीं होती है। पीएम gati shakti के कारण अब हर कोई पूरी जानकारी के बीच अपनी योजना बना पाएगा। इससे देश के रिसोर्सेज का भी ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होगा। साथियों, आज जिस बड़े पैमाने पर हमारी सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर काम कर रही है, उसमें पीएम gati shakti बहुत बड़ी हमारी एक आवश्यकता है। वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह में भारत सरकार का डायरेक्ट कैपिटल एक्सपेंडिचर करीब पौने दो लाख करोड़ रुपए था, जो बाईस तेईस में बढ़कर साढ़े सात लाख करोड़ रुपए हो गया है। ये लगभग चार गुना बढ़ोतरी है। नेशनल हाईवे हो, रेलवे हो, एयरवे, वाटरवे हो, ऑप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी हो, गैस ग्रिड हो, रिन्यूएबल एनर्जी हो, हर क्षेत्र में सरकार ने इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है। इन क्षेत्रों में हमारी सरकार बहुत बड़े लक्ष्यों को लेकर आगे बढ़ रही है। पीएम gati shakti से इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानिंग, इंप्लीमेंटेशन और मॉनिटरिंग को एक बहुत ही कोऑर्डिनेटेड रूप में हम आगे बढ़ा सकते हैं, एक नई दिशा में काम कर सकते हैं। इससे परियोजनाओं के टाइम और कॉस्ट ओवररन में भी कमी लाई जा सकेगी। साथियों, आप सभी जानते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट का बहुत बड़ा मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है। ये ईज ऑफ लिविंग के साथ ही ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को भी सुधारता है। इससे सभी सेक्टर्स की इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी को भी शक्ति मिलती है। आज जब देश इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को अभूतपूर्व गति दे रहा है, तो उससे इकोनॉमिक एक्टिविटी भी बढ़ेगी और जॉब क्रिएशन भी उतना ही बढ़ेगा। साथियों, हमारी सरकार ने कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के सिद्धांत को मजबूती देते हुए इस साल के बजट में राज्यों की सहायता के लिए एक लाख करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। राज्य सरकारें इस राशि का उपयोग मल्टी मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर और अन्य प्रोडक्टिव एसेट पर कर सकेगी। देश के दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों में कनेक्टिविटी सुधारने के लिए नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। हमारी सरकार नॉर्थ ईस्ट के संतुलित विकास के लिए भी कमिटेड है। इन राज्यों की आवश्यकता को देखते हुए पंद्रह सौ करोड़ रुपए की लागत से पीएम डिवाइन योजना की भी घोषणा की गई है। इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में सरकार द्वारा किए जा रहे इन्वेस्टमेंट, उसके साथ साथ प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम आने वाले वर्षों में देश के विकास को नई ऊंचाई पर ले जाएगी। ये सारे प्रयास इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन के इस नए युग में आपके लिए नई इकोनॉमिक संभावनाओं के द्वार खोलेंगे। मैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड से, देश के प्राइवेट सेक्टर से कहूंगा कि सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर निवेश करें और देश के विकास में अपना गौरवशाली योगदान दें। फ्रेंड्स, आपको ये भी पता है कि PM Gatishakti national master plan में अब चार सौ से अधिक डेटा लेयर उपलब्ध है। इससे न केवल एग्जिस्टिंग और प्लान्ड इंफ्रास्ट्रक्चर की जानकारी मिलती है, बल्कि इसमें forest land available industrial estate जैसी इंफॉर्मेशन भी है। मेरा सुझाव है कि इसका उपयोग प्राइवेट सेक्टर अपनी प्लानिंग के लिए ज्यादा से ज्यादा करें। नेशनल मास्टर प्लान पर सभी जरूरी सूचनाएं एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध हो रही हैं, जिससे प्रोजेक्ट अलाइनमेंट और विभिन्न प्रकार के क्लियरेंस डी पी आर stage पर ही प्राप्त करना संभव हो सकेगा। ये आपके कंप्लायंस बर्डन को कम करने में भी मदद होगा। मैं राज्य सरकारों से भी कहूंगा कि वो अपने प्रोजेक्ट और इकोनॉमिक जोन्स की स्थापना करते हुए P M Gatishakti national master plan को भी आधार बनाएं। साथियों, आज भी भारत में लॉजिस्टिक कॉस्ट जी डी पी का तेरह से चौदह परसेंट तक मानी जाती है।
ये अन्य देशों की तुलना में अधिक है। इंफ्रास्ट्रक्चर एफिशिएंसी सुधारने में पीएम gati shakti की बहुत बड़ी भूमिका है। देश में लॉजिस्टिक कॉस्ट कम करने के लिए इस बजट में unified logistic interface platform ULIP बनाने का प्रावधान किया गया है। आप जानते हैं कि वर्तमान में विभिन्न मंत्रालयों के डिजिटल सिस्टम अपनी अपनी आवश्यकता के अनुरूप काम कर रहे हैं। यूलिप के माध्यम से छह मंत्रालयों के चौबीस डिजिटल सिस्टम्स को इंटीग्रेट किया जा रहा है। इससे एक राष्ट्रीय सिंगल विंडो लॉजिस्टिक पोर्टल तैयार होगा जो लॉजिस्टिक कॉस्ट को कम करने में मदद करेगा। पीएम gati shakti से हमारे एक्सपोर्ट्स को भी बहुत मदद मिलेगी। हमारे एमएसएमई ग्लोबली कॉम्पिटिटिव हो पाएंगे। हमारी सरकार ने लॉजिस्टिक एफिशिएंसी में सुधार लाने के लिए लॉजिस्टिक डिवीजन और सरकार के सभी विभागों में बेहतर कोऑर्डिनेशन के लिए एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज की भी व्यवस्था की है। पीएम gati shakti में टेक्नोलॉजी की बड़ी भूमिका आप देख ही रहे हैं और मेरा आपसे आग्रह रहेगा, सरकार भी अपने स्वभाव में इस बात को लाए, प्राइवेट सेक्टर भी लाए, हम आधुनिक से आधुनिक टेक्नोलॉजी को हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए कैसे लाएं, क्वालिटी भी और कॉस्ट इफेक्टिव एंड टाइम की दृष्टि से ये बहुत उपयोगी होगा। और अब तो हम ये भी सोच रहे हैं, जो भारत ने एक लीड लिया है कि दुनिया में पाया गया जो डिजास्टर्स होते हैं, नेचुरल डिजास्टर्स, उसमें मानव हानि से भी ज्यादा लंबे असर तक प्रभाव करने वाला इंफ्रास्ट्रक्चर का विनाश हो जाता है। ब्रिज के ब्रिज खत्म हो जाते हैं, बीस बीस साल लग जाते हैं फिर बनाने में। और इसलिए डिजास्टर रेजिलियंस इंफ्रास्ट्रक्चर ये आज बहुत आवश्यक हो गया है। तो जब तक टेक्नोलॉजी नहीं होगी हम उस दिशा में काम नहीं कर पाएंगे और इसलिए हम उसको भी आगे लाएं। लॉजिस्टिक सेक्टर में कार्यरत कंपनियों के पास वर्ल्ड क्लास नॉलेज एवं टूल्स है।
उनका प्रयोग करते हुए देश में उपलब्ध डेटा को बेहतर इस्तेमाल हमें सुनिश्चित करना है। साथियों, gati shakti इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन में सही मायने में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप सुनिश्चित करेगी, जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानिंग से लेकर डेवलपमेंट तथा यूटिलाइजेशन स्टेज तक होगी। इस वेबिनार में इस बात पर भी मंथन होना चाहिए कि किस प्रकार प्राइवेट सेक्टर सरकारी व्यवस्था के साथ मिलकर बेहतर आउटकम्स हासिल कर सकते हैं। आप सभी वेबिनार के दौरान सभी मुद्दों पर गहराई से चर्चा करेंगे, मेरा पूरा विश्वास है। इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा कौन से रूल्स एवं पॉलिसीज में परिवर्तन की आवश्यकता है, इस पर भी आपके सुझाव बहुत अहम होंगे। देश में आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण भारत की फाउंडेशन को मजबूत करेगा और PM Gatishakti national master plan इसका एक महत्वपूर्ण माध्यम है। मैं इस वेबिनार की सफलता की कामना करता हूं और आशा करता हूं कि हमें आप सभी के अनुभवों का लाभ मिलेगा। मैं आपका ये भी ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि आज का ये हमारा वेबिनार हमारी सरकार की तरफ से भाषणबाजी का नहीं है, हमें आपको सुनना है। अब आप भी जो बजट में बातें हुई है उसी के प्रकाश में कहेंगे तो अच्छा होगा। कुछ सुझाव आपके होंगे तो हम जब अगला बजट बनाएंगे तब सोचेंगे, उस समय आप मुझे जरूर लिख करके दीजिए। अभी तो पार्लियामेंट ने जिस बजट के लिए हमें अनुमति दे रहा है पार्लियामेंट, हमें उसी पर बल देना होगा। उसको हम अच्छे ढंग से कैसे करें। अभी हमारे पास ये मार्च का महीना बचा हुआ है, एक अप्रैल से नया बजट लागू होगा। हम इस मार्च के महीने का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करके पहली तारीख को ही सारी चीजें जमीन पे उतारना शुरू कर दें, ये हम कर सकते हैं क्या? दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है तो स्वाभाविक है, अब पुराने जमाने में सारी दुनिया बसती थी नदियों के पास, जहां से नदी होती थी उसी के निकट या समंदर के निकट बड़े शहर विकसित होते थे, व्यवस्थाएं विकसित होती थी। धीरे धीरे वहां से शिफ्ट होकर के जहां बड़े बड़े हाईवेज हो वहां दुनिया विकसित होने लगी। और अब लग रहा है कि जहां जहां ऑप्टिकल फाइबर होगा वहां वहां दुनिया विकसित होती जाएगी। वक्त बदलता जा रहा है। इसका मतलब कि इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर आइसोलेटेड नहीं होता है, उसके होते ही उसके आसपास पूरे नए इकोसिस्टम डेवलप हो जाती है। इसको भी ध्यान में रखते हुए ये gati shakti मास्टर प्लान हमें बहुत लाभ करेगा। और इसलिए मैं चाहूंगा कि आप जो कुछ भी बजट में है उसको अच्छे ढंग से लागू कैसे करें। सरकार में भी फुल स्टॉप कॉमा की इधर उधर गलती रहती है तो छः छः महीना फाइलें चलती हैं, उतने में तो नया बजट आ जाता है। आप लोगों से पहले से बात करने से फायदा ये होगा कि आपको पता है कि इसके कारण ये तकलीफ आएगी, और अगर आप ध्यान आकर्षित करेंगे तो सिस्टम अभी से उसको पॉजिटिव रिस्पॉन्ड करेगी। और इसलिए आप लोग बड़ी गहराई से इसमें योगदान दें, यही मेरी अपेक्षा है। आप सबको बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।